तो गुड मॉर्निंग, स्वागत है आपका अपने परिवार Nathstudys में। देखिए दोस्तों, आपका ज़िंदगी है और आप ही उस स्थिति को अच्छे से बना सकते हैं। तो आप ही हैं जो अपने माँ बाप का एकदम ताज पहना देंगे। और अब की पारी बावने ही जाना है, बेहतर तरीके से तैयारी करके एक नौकरी ले लेना है। ठीक, आइए बाबू, आज का पहला दैनिक समसामयिकी है, पहला करंट है। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय संग, संगीत और नृत्य उत्सव का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? देखिए ये है क्या, अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय संगीत संगीत और नृत्य उत्सव। इसका ये इसका ये उद्देश्य है कि देश के विभिन्न यानी विभिन्न देशों के विभिन्न देशों के और और अपने देश के सांस्कृतिक सांस्कृतिक और संगीत नृत्य के माध्यम से लोगों को एक साथ लाने के लिए, एक मंच पर लाने के लिए, विकास करने के लिए, उसको बढ़ावा देने के लिए इसका आयोजन किया गया है चंडीगढ़ में। कहाँ पे बाबू? चंडीगढ़ में आयोजन किया गया है। ठीक, तो इसका आंसर क्या है बाबू? चंडीगढ़ है। इसका आंसर क्या है? देखिए चंडीगढ़ है। ठीक, अब देखिए चंडीगढ़, चंडीगढ़ है जो दो, दो जगहों का है, क्या है, दो राज्यों का कहा जाए तो स्थान, ए, राजस्थान है। देखिए राजधानी है, सॉरी राजधानी। देखिए एक है किसका? पंजाब का, पंजाब का, और एक है किसका? ये पंजाब का है, और एक है हरियाणा का, हरियाणा का क्या है? राजधानी है। तो चंडीगढ़ ऐसा है जो दो राज्यों की राजधानी है। कौन? चंडीगढ़। इसके वास्तुकार जो थे, वास्तुकार थे जो ये थे ली, ली कार्बी, कार्बू जिए, ली कार्बूस, ली कार्बूजिए थे, और यही चंडीगढ़ के वास्तुकार। चंडीगढ़ में क्या बाबू देखिए, यह जो है देश का, देश का प्रथम ग्रीन सिटी है। क्या है? देश का प्रथम ग्रीन सिटी है। और चंडीगढ़ में ही है क्या? सुखना झील है। देखिए सुखना झील है, सुखना झील, सुखना झील कहाँ है? चंडीगढ़ में। और एक बहुत अच्छा चीज है, रॉक गार्डन कहाँ है? आपसे पूछेगा रॉक गार्डन कहाँ है, रॉक गार्डन कहाँ है? चंडीगढ़ में। कहाँ है? चंडीगढ़ में है बाबू। कहाँ है? चंडीगढ़ में। किसने बनवाया है? नेक नेक चंद ने। किसने बनवाया है? पूछा है एग्जाम में। और एक कठपुतलियों की तरह पत्थरों को काट काट के बनाया गया है। क्या आपका नेक चंद बनवाया है? क्या रॉक गार्डन। देखिए बंगलौर कहाँ है? कर्नाटक की राजधानी है, कर्नाटक की राजधानी है। भोपाल मध्य प्रदेश की, मध्य प्रदेश की राजधानी। मुंबई महा महाराष्ट्र की, महाराष्ट्र की राजधानी है। तो आइए बाबू देखते हैं अगला क्वेश्चन। हाल ही में मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री मक्का मिशन किस राज्य ने चलाया है? तो देखिए मक्का की, मक्का की खेती को बढ़ावा देने के लिए, बढ़ावा देने के लिए मक्का की खेती की जा रही है और मिशन चलाया गया है। यह चलाया गया है बाबू कहाँ पर? ओडिशा में। कहाँ पर चलाया गया है? ओडिशा में। तो आपका आंसर क्या है? ओडिशा है। ठीक, अब देखिए ये जो ओडिशा, अब ये अच्छा मक्का की खेती कैसी है? खरीफ फसल है, मुख्यतः, मुख्यतः खरीफ, खरीफ फसल है। कैसी है बाबू? खरीफ फसल है। ठीक, खरीफ फसल है मुख्यतः। ठीक, देखिए उड़ीसा, अब उड़ीसा की बात है, उड़ीसा के राज, उड़ीसा के सीएम कौन है? सीएम नवीन पटनायक, नवीन पटनायक, पटनायक। ठीक, अब देखिए उड़ीसा की राजधानी क्या है? भुवनेश्वर। क्या है उड़ीसा की राजधानी? भुवनेश्वर। और भुवनेश्वर ही ऐसा जो सिटी है, यह जो है पहला, पहला स्मार्ट सिटी, पहला स्मार्ट सिटी क्या है? भुवनेश्वर है। पहला स्मार्ट सिटी क्या है? भुवनेश्वर है बाबू। ठीक, अब देखिए पहला स्मार्ट सिटी भुवनेश्वर, और भुवनेश्वर से कुछ ही दूरी पर है पुरी, पुरी जहां पर जगन्नाथ, जगन्नाथ मंदिर है और यहीं पर है सूर्य मंदिर, सूर्य मंदिर जिसे कहते हैं कोणार्क, कोणार्क का मंदिर। इसे बनवाए हैं कौन? नरसिंह बर्मन बनवाए हैं। कौन से? गंगवंशी हैं। कौन है? गंगवंशी हैं। ठीक, अब देखिए इसमें उड़ीसा में ही अगर कहा जाए तो एक है भीतरकनिका, भीतरकनिका, ठीक, भीतरकनिका, भीतरकनिका किसके लिए प्रसिद्ध है बाबू? यह है मगरमच्छ के लिए, मगरमच्छ प्रजनन केंद्र के लिए, ठीक। और एक है कछुआ के लिए, क्या? कछुआ यानी गहरा माथा, गहरा माथा जो है यह प्रसिद्ध है किसके लिए? गहरा माथा बाबू प्रसिद्ध है कछुआ प्रजनन के लिए, प्रजनन के लिए जो अंडमान से आते हैं और अंडमान निकोबार से आते हैं। ये दोनों गहरा माथा और ये गहरा माथा भीतरकनिका दोनों जो है केंद्रपाड़ा जिला में है, केंद्र पाड़ा जिला में है। तो आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए दोस्तों, हाल ही में हरिमाऊ शक्ति 2023 का सैन्य अभ्यास कहाँ किया गया है? अभी देखिए ये है क्या, हरिमाऊ शक्ति 2023, ठीक। देखिए ये जो 2023 है यह हुआ है भारत और मलेशिया के बीच हुआ है। और कहाँ हुआ है? उमरोई में। उमरोई कहाँ हुआ बच्चा? उमरोई। और उमरोई कहाँ है? उमरोई जो है ये है आपका कहाँ? मेघालय में। कहाँ है? मेघालय में। भारत के तरफ से राजपूत रेजिमेंट और मलेशिया की तरफ से रॉयल रेजिमेंट आया था यहाँ पे सेना, यानी क्या है यह? थल सेना का क्या है यह अभ्यास हुआ है, सैन्य अभ्यास हुआ है। अच्छा, आपसे कह देगा गरुड़ शक्ति, गरुड़ शक्ति, ठीक, समुद्र शक्ति, समुद्र शक्ति। देखिए ये दोनों जो है, देखिए जैसे हरिमाऊ शक्ति है उस तरह गरुड़ शक्ति, समुद्र शक्ति, ये जो दोनों है यह भारत जो है इंडोनेशिया के साथ अभ्यास करता है, इंडोनेशिया के साथ अभ्यास करता है। कह देगा, कह देखिए गरुड़ शक्ति और आपका एक है, देखिए ये गरुड़ शक्ति और समुद्र शक्ति, ठीक। अच्छा, आपसे कह देगा एक मित्र शक्ति, समुद्र से एक कह देगा मित्र शक्ति। मित्र शक्ति किसके बीच में है? तो मित्र शक्ति होता है भारत और श्रीलंका के बीच में होता है। क्या यह सैन्य अभ्यास होता है? सिर्फ कह देगा शक्ति, कह देगा शक्ति किसके बीच में होता है? तो भारत और फ्रांस के बीच में होता है, ठीक। अच्छा, मेघालय में हो रहा है तो मेघालय की राजधानी होती है का बच्चा? शिलांग, यानी क्या होती है? शिलांग। और शिलांग और मेघालय में यह एक बहुत अच्छा क्वेश्चन, नोकरेक राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? नोकरेक राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? मेघालय में। और यहाँ पे देखिए सबसे अधिक वर्षा जो होती है मासिन राम, मासिन राम मेघालय में सबसे अधिक वर्षा होती है। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन बाबू। हाल ही में किस सैन्य स्टेशन को बेस्ट ग्रीन मिलिट्री स्टेशन को क्या किया गया है? पुरस्कार दिया गया है। किसका? बेस्ट ग्रीन मिलिट्री स्टेशन का पुरस्कार दिया गया है। देखिए ये बाबू ये क्या है? थल सेना। और थल सेना, थल सेना का सर्वोच्च पद होता है जनरल। जनरल सबसे बड़ा पद सर्वोच्च सेना का होता है जनरल। ये इसके जनरल कौन है? मनोज पांडे। यही दिए हैं क्या? बेस्ट ग्रीन सिटी का दिए हैं उधमपुर को। किसको दिए हैं बाबू? उधमपुर को। उधमपुर जो जेके एंड कश्मीर में है, इसी को दिए हैं। यह सेना के कितने कमांड होते हैं? थल सेना के सात कमांड, सात कमांड हैं। और सात कमांड का एक कमांड है उत्तरी कमांड। कौन है? उत्तरी कमांड जो है बाबू आपका उधमपुर है। और देखिए इसी को दिया गया है। कहेगा दूसरा सर्वश्रेष्ठ सम्मान, दूसरा सर्वश्रेष्ठ सम्मान, दूसरा सर्वश्रेष्ठ सम्मान मिला है देहरादून को। तो आपका आंसर क्या है? उधमपुर को मिला है। ठीक, ये जो लखनऊ क्या है? मध्य कमांड है, मध्य कमांड है। और यही देहरादून में ही है military Indian, Indian military अकादमी। ठीक, और यहाँ पे पुणे में क्या है? रक्षा अकादमी, रक्षा अकादमी। ठीक, तो थल सेना का हेडक्वार्टर क्या है? हेडक्वार्टर नई दिल्ली, नई दिल्ली। ठीक, तो अब बाबू आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। हाल ही में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने मिशन शक्ति कैफे का उद्घाटन कहाँ पे किया? देखिए बाबू, मिशन शक्ति का उद्घाटन किया गया है। यह है, इसका उद्देश्य है महिलाओं को विकास बढ़ावा देना, महिलाओं को हर एक क्षेत्र में सहायता के लिए, और बच्चों को विकास यानी विकास के लिए पौष्टिक आहार देना। तो देखिए यह जो है मिशन शक्ति कैफे कहाँ से किया गया है? गोंडा से किया गया है। कहाँ से किया गया बाबू? गोंडा से। और गोंडा का एक कॉलेज है, सरकारी, सरकारी स्कूल है, लाल बहादुर शास्त्री, लाल बहादुर शास्त्री कॉलेज, कॉलेज यहीं से किया गया है मिशन शक्ति कैफे का। ठीक, अब देखिए यह क्या है कि महिलाओं का, महिलाओं को विका, महिलाओं को यानी प्रोत्साहन, प्रोत्साहन और बच्चों को, बच्चों को पौष्टिक आहार देने के लिए किया गया है। ठीक, इस पे काम कौन करेंगे? स्वयं सहायता समूह के सदस्य द्वारा किया जाएगा। तो आपका आंसर क्या है? गोंडा। ठीक, अच्छा ये क्या है? उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश आठ प्लस वन यानी आठ राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेशों से लगता है। कुल केंद्र शासित प्रदेश मिलाकर कितना? नौ। लखनऊ, लखनऊ राजधानी है किस नदी के किनारे? गोमती नदी के किनारे बसा हुआ है। ठीक, अब देखिए उत्तर प्रदेश में अट्ठाईस राज्यों, अट्ठाईस जिलों से, अट्ठाईस जिलों से गंगा, गंगा नदी बहती है और प्रवेश करती है कहाँ से? बिजनौर से। कहाँ से प्रवेश करती है? बिजनौर से। तो आइए बाबू देखते हैं अगला क्वेश्चन। हाल ही में बाबू एंथ्यूरियम महोत्सव मनाया गया है किस राज्य में? देखिए यह क्यों मनाया गया, रीजन क्या है? देखिए क्या है, लोगों को यानी मिजोरम, यानी कहाँ? मिजो, मिजोरम के लोगों, मिजोरम की राजधानी बाबू आइजोल, आइजोल। ठीक, मिजोरम के लोगों को यानी एक सांस्कृतिक महोत्सव में बांधना, लोगों को एक मंच पर सांस्कृतिक महोत्सव अपने एकता को बढ़ावा देने के लिए एंथेरियम महोत्सव का आयोजन किया गया। कहाँ पर बाबू? मिजोरम में। ठीक, अच्छा देखिए तेलंगाना में भी हाल ही में हुआ है बथुकम्मा, यानी क्या? बथुकम्मा महोत्सव किसको कहते हैं? फूलों का त्योहार कहते हैं। मिजोरम आपका क्या है? आंसर है। केरल में होता क्या है? ओणम। तमिलनाडु में पोंगल, पोंगल ये मनाया जाता है। अच्छा मिजोरम आइजोल, अब मिजोरम में ही आपका एक है ब्लू, माउंटेन राष्ट्रीय पार्क, ब्लू माउंटेन राष्ट्रीय पार्क कहाँ है? मिजोरम में है। ठीक, देखिए मिजोरम का जो भाग लगता है बांग्लादेश से, बांग्ला, देखिए किससे बच्चा? बांग्लादेश, बांग्लादेश, यहाँ म्यांमार, म्यांमार की सीमा लगती है। और ये बंगाल, एक यहाँ पे चटगांव, चटगांव की पहाड़ी है, और चटगांव की पहाड़ी से बाबू एक शरणार्थी बांग्लादेश के जो मिजोरम में प्रवेश करते हैं, मिजोरम में प्रवेश करते हैं, उस शरणार्थी का नाम है चकमा। चकमा शरणार्थी जो पहुंचते हैं, जो पहुंच जाते हैं किसमें? मिजोरम में। तो क्वेश्चन में पूछा है कि चकमा शरणार्थी किस देश के हैं, तो किस देश के हैं? बांग्लादेश के हैं। ठीक, तो आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन, छठवां। देखिए बाबू, हार्वर्ड लॉ स्कूल का वैश्विक नेतृत्व पुरस्कार किसे दिया गया है? देखिए ये जो हार्वर्ड लॉ है, हार्वर्ड लॉ जो है, ये यहाँ कानून की पढ़ाई होती है जो यूएसए में है। यहाँ पर D Y Chandrachud, D Y Chandrachud ने एल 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 एम होता है, L L M, L L M की पढ़ाई पढ़ चुके हैं। कौन? डी वाई चंद्रचूड़ सिंह, जो भारत के पचासवें मुख्य न्यायाधीश हैं। तो इसका आंसर क्या है? डी वाई चंद्रचूड़। ठीक है, इसके पचासवें क्या है मुख्य न्यायाधीश, इन्हीं को मिला, यहीं पर पढ़े हैं। तो ये वैश्विक नेतृत्व दुनिया के सामने एक अच्छे तरह से फैसले को, डिसीजन को और दुनिया में लोगों को अच्छा संदेश दिए हैं। इसीलिए देखिए बनने पे सब है। अगर आप एक स्कूल में पढ़ रहे हैं, ठीक, अगर आप किसी योग्य के नहीं हुए तो वो आपको नहीं बुलाएंगे, लेकिन अगर आप इस स्कूल से आईएएस बन गए तो आपको बुलाएंगे छब्बीस जनवरी को, पंद्रह अगस्त को झंडा फहराने के लिए। तो जब अगर कब, जब आपका नाम है, आप लायक हैं, तभी दुनिया पूछने वाली है। तो ठीक इस तरह से काम करिए कि आपका मेहनत एकदम कहे कि हाँ अब ले लो, आ गया समय, अब नौकरी ले लो। ठीक, तो ये है मुख्य न्यायाधीश। अब देखिए ये क्या बाबू, ये कौन है? सर्वोच्च न्यायालय के। कौन है? सर्वोच्च न्यायालय के। देखिए सर्वोच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय में जो मूल थे सदस्य वह थे सेवन प्लस वन, यानी सात, सात न्यायाधीश और एक मुख्य न्यायाधीश। अब अब वर्तमान में 2019 जो संशोधन हुआ उसमें कह दिया कि तैंतीस प्लस वन यानी एक, यानी वन प्लस थर्टी, क्या वन प्लस थर्टी, एक मुख्य न्यायाधीश तीस अन्य न्यायाधीश। अब एक मुख्य न्यायाधीश का वेतन कितना है? दो लाख अस्सी हजार। दो लाख कितना है? अस्सी हजार। और इसका कितना है? ढाई लाख। कितना है? ढाई लाख। आप जितना मेहनत करेंगे उतना ही आपके पास आएगा। ठीक, तो देखिए अब सर्वोच्च न्यायालय भाग कितना है? भाग आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे कि यह भाग सर्वोच्च न्यायालय कितने के तहत है। देखिए पहले सर्वोच्च न्यायालय कौन थे? पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे? पहले मुख्य न्यायाधीश थे, प्रथम फर्स्ट मुख्य न्यायाधीश थे हीरालाल, हीरा, हीरालाल, हीरा लाल जो हैं, हीरालाल जे कानिया, हीरालाल जे कानिया हैं। ठीक, अब देखिए कहेगा अभिलेख तदर्थ न्यायाधीश। अच्छा, मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। कौन करता है? राष्ट्रपति। कहता है तदर्थ, तदर्थ न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? मुख्य न्यायाधीश। मुख्य न्यायाधीश। अभिलेख न्यायालय एक सौ उनतीस आर्टिकल के तहत है। ठीक, देखिए कहा जाए तो सर्वोच्च न्यायालय कितने, देखिए सर्वोच्च न्यायालय एक होता है दिल्ली में है, जो 124 के तहत इसका क्या होता है? गठन होता है। तो भारत में कुल उच्च सर्वोच्च कुल उच्च न्यायालय 25 हैं। उच्च न्यायालय की बात कर रहे हैं अब। उच्च न्यायालय जो 25 है, प्रत्येक राज्य में एक होते हैं और एक उच्च न्यायालय एक से अधिक राज्यों को भी देख सकता है। ठीक, तो 25वां जो है अमरावती में है। और देश में जो है उच्च न्यायालय का प्रथम गठन अठारह सौ और उन अठारह सौ बासठ में हुआ था, कलकत्ता, मुंबई, मद्रास, चेन्नई में, तीन जगह हुआ था। तो आइए बाबू देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए हाल ही में बाबू संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया गया है? देखिए संयुक्त राष्ट्र, संयुक्त राष्ट्र संघ, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को। ठीक, देखिए इसमें जो है इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क। न्यूयॉर्क किस द्वीप पर है? मैनहट्टन द्वीप पर है। ठीक, इसके सदस्य कितने हैं? एक सौ तिरानवे। कितने सदस्य हैं बाबू? एक सौ तिरानवे। और एक सौ तिरानवां जो सदस्य है दक्षिणी दक्षिणी सूडान है। और इसमें दक्षिणी इसमें जो है राजधानी क्या है? जुबा है। क्या है? जुबा है बाबू इसकी राजधानी। देखिए अब जो है संयुक्त राष्ट्र संघ यूएनओ, यूएनओ के अंग जो हैं छह हैं, ठीक, छह अंग हैं। अब इसके हेड जो है इस समय एंटोनियो, एंटोनियो गुतारेस, गुतारेस जो पुर्तगाल के हैं। पुर्तगाल की राजधानी क्या है? लिस्बन। पुर्तगाल की राजधानी क्या है? लिस्बन। यही के हैं। छह अंग हैं। एक सभी पांच का, पांच का जो है मुख्यालय न्यूयॉर्क है और एक अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, न्यायालय ये भी यूएनओ का अंग है। इसका मुख्यालय जो है द हेग, द हेग. और द हेग कहाँ है? स्विट्जरलैंड में है। अब देखिए यूएनओ के अंग जो हैं, अंग जो हैं <coughs> आपके छह हैं, लेकिन एक जो है सुरक्षा परिषद, सुरक्षा परिषद, सुरक्षा परिषद में बाबू इसमें कितने सदस्य हैं? पंद्रह सदस्य हैं, पांच स्थायी और दस अस्थायी हैं। इसी को दुनिया का पुलिसमैन कहते हैं। किसको? सुरक्षा परिषद को। तो पांच स्थायी दस अस्थायी हैं। तो इसका आंसर आपका है 24 अक्टूबर। आइए बाबू देखते हैं अगला क्वेश्चन। हाल ही में विश्व सैन्य खेल का आयोजन किया गया, कहां पर? देखिए हो चुका है पहले का। देखिए ये जो है विश्व सैन्य खेल का आयोजन जो हो रहा है 2023 का हुआ है। यह कहाँ हुआ है? बगोटा में। ठीक, कहाँ हुआ आंसर? बगोटा में। देखिए बगोटा कहाँ पे है? कोलंबिया में। कहाँ पर है? कोलंबिया की राजधानी है। क्या राजधानी है कौन? बगोटा। केन्या, केन्या की राजधानी नैरोबी। ठीक, डोडोमा किसकी है? तंजानिया की राजधानी क्या है? डोडोमा। पेरिस किसकी है? फ्रांस की राजधानी है। देखिए अभी आपका <clears throat> एशियाई गेम्स हुआ है, ओलंपिक हुआ है। ओलंपिक में भारत 2021 टोक्यो में अड़तालीसवें स्थान पे था। <clears throat> और एशियाई गेम्स जो हुआ है 2023 का जो हुआ है, यह आपका हुआ है चेन्नई में, हांगझू में। चाइना पहले स्थान पे और भारत जो है चौथे स्थान पर आया है। अभी वहाँ पे पैरा एशियाई पैरा गेम्स हो रहा है, कहाँ पर? हाँ, हांगझाओ में हो रहा है, कहाँ पर? चीन में है। तो आइए बाबू देखते हैं अगला क्वेश्चन।
देखिए बाबू, हाल देखिए भारत का औसत समुद्र तल मापन कहाँ से लिया जाता है? तो देखिए ये है आपका क्या, भारत है, ठीक, ये है आपका क्या, भारत। और ये देखिए यहाँ से ये क्या है, तमिलनाडु, ये क्या है, तमिलनाडु। और ये जो ये क्या है, कन्या कुमारी। देखिए कन्याकुमारी जो है ये बंगाल की खाड़ी और हिंद महासागर और अरब अरब सागर तीनों को टच करती है। कौन? कन्याकुमारी। यहीं पर आपका है चेन्नई। क्या है? चेन्नई। ठीक, तो भारत का जो औसत समुद्र तल मापा जाता है, जैसे आप स्टेशन पे जाएंगे लिखा रहेगा गोरखपुर का स्टेशन समुद्र तल यहाँ से है, पहाड़ी का यहाँ से है, जो भी समुद्र तल की ऊंचाइयाँ हैं भारत का मापा जाता है, वह कहाँ से बाबू? चेन्नई से मापा जाता है। आपका आंसर क्या है? चेन्नई। ठीक, देखिए ये मुंबई महाराष्ट्र की राजधानी, कोच्चि किसमें है? केरल का एक जगह है, और कोलकाता पश्चिम बंगाल का है। तो बाबू आज के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।